वो सदा अपने आपको संसद से उपर, सदन से उपर, सरकारों से उपर, देश से उपर और न्याई विवस्ता से उपर समझते हैं। उनके साथ साथ वाइनाड के लोगों को भी इससे छुटकारा मिल पाया। डिबेट्स में पार्टिस्पेट नहीं किया। एक भी आज तक प्राइबेट मेंबर बिल तो लाने की बाद दूर। लेकिन अपनी सरकार में 2013 में ओडिनेंस को बरे चुराहे पर फाड़ देने का काम और नॉंसेंस बोलने का काम ये शरीमान राहुल गांदी जी ने किया। वो सदा अपने आपको संसत से उपर, सदन से उपर, सरकारों से उपर, देश से उपर और नयाय विवस्ता से उपर समझते हैं। और इस सेंस ओफ एंटाल्टिल्मेंट की जो बात कही ये अपने आप में उन पर लागू होती है। अब एक बात पहले आई कि क्या, दो साल की सजा, देखिए मितरो 2018 में, मैं बापको 2018 में इसलिए लेके जा रहा हूँ, कि SLP जब सुप्रीम कोड में आई तो 2018 में उनसे रिटन माफी माफी माँगी गई, लिखित रूप में माफी, और कोड ने का भविश्य में सजेत रहना ऐसी गलती मत करना, लेकिन 2019 में एक बार नहीं कई बार ऐसे जूटे आरोप तो लगाए ही, अभद्र भाशा का प्रयोग अपमान करने का काम, अब शब्द बोलना, ये उनकी आदत सी बन गई थी, सभी चोर मोदी हैं, ये बोल दो, किसी को किसी के हत्या के साथ जोड़ दो कुछ भी कह दो, आपको तो कोई देश में कोई कुछ कर ही ही नहीं सकता, ये उनको लगता था क्योंकि, वो सब चीजों से अपने आपको उपर समझते थे, तो सूरत के कोट ने तो याद करवाया कि 2018 में भी तुम्हें कहा था भई, सुधार नहीं हुआ, उसके बाद बार बार आपने गलतियां की हैं, और एक सांसे जब ये गलती कर रहा है, तो कुछ ना कुछ दंड ऐसा देना चाहिए, कि अब विश्य में ना हो, जहां तक सिदसेता जाने की बात है, ये लिली तॉमस केस में बहुत सपष्ट है जी, सुप्रिम कोट की जज्जमेंट के बाद, कि दो साल का दंड हुआ, और दो सिद्धी के बाद अगर उसके उपर रोक नहीं लगी, तो आप सस्पेंट माने ही जाते हो, इसकी तो पुष का लुष ये ए दुदाने हीनिए वो 。」 और प्रसिंघ के ओद dó झाल झाल